समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूँगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनरविचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम संगाधान है राम सिर्थ हमारे नहीं है राम तो सब के है राम बरतमान नहीं, सिर्थ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है तर राम मंदिल प्रान प्रतिष्ठा की इस आयोजन चे पुरा विश्व ज़ड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे है जैसा उत्सव भारत में है वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोध्या का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुधेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये स्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिविय मुल्यों और सर्वोच्च आदर्षों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्षों की आवशक्ता आज संपून विश्व को है सर्वे भवन को सुके जाए ये संकल्प हम सदियों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रष्टी का भारत के दर्षन का भारत के दिख दर्षन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताब्योता की नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवः अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देशवासियों आजए अभुमी हम सभी से प्रतेग राम वक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इनतिजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैवी आत्माए हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई है हमें देख रही है उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से मैसूस कर रहा हूँ कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मन निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यही इस पल से समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत के निर्मान की सौगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राश्चन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राश्ट तक होना चाहिए हनवान जी की भक्ती हनवान जी की सेवा हनवान जी का समर्पन यह ऐसे गुण है जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार मनेंगे और राम से राश्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटियां में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही भी भग्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते है कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से पड़े है निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने है सभी समान है प्रतेग भारत्य में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो है देव से देश और राम से राश्ट की चेतना का विस्तार साथियो आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ अगर कोई ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का समरणी हमें हमारी इस हिचक तो दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का, राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों, लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ती के ध्यानी थे लेकिन जटायू, जटायू जी की मुल्य निष्टा देखिए बियम महा बली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को परास्ट नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी कर्तव्य की यही पराकास्ता समर्त सच्छम बव्य दिव्य भारत का अधार है और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आईए हम संकरपले कि राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कान कान राम समरपन को राष्ट समरपन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभुसी राम की हमारी पूजा विशेष होनी चाहिए यह पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए यह पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विख्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाष्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य, पराकम, पुर्शार्थ, समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चड़ाना होगा इनसे नित्य, प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वयवशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों ये भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत युवाश शक्ति की पुण्जी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगार अप्मक परिस्तितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रालाग किलोमेटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशान आजित्य को सफल बना रही है जो आसमान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना परंपरा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत समृत्धी के लक्ष तक पहुँचेगा मेरे साथियों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भव्य राम मंदिर साथि बनेगा भारत के उतकर्ष का भारत के उदय का ये भव्य राम मंदिर साथि बनेगा भव्य भारत के अब्युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगड़ी सक्ती से जन्वा हो तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संभव नहीं है ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है सताब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं हम सब ने इस यूग का इस कालखन का इत्लिजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं हम विकास की उचाई पर जाकर ही रहेंगे इसी भाव के साथ राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए आप सभी को बहुत बहुत सुपकाम राए सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की